हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं अजय गुप्ता और आप देख रहे हैं मेरा channel Ajay Gupta Edupoint. Student, हम केमिस्ट्री का तीसरा चैप्टर पढ़ रहे हैं जिसका नाम है metals and non metals for class 10th। तो स्टूडेंट, इससे पहले मैंने केमिस्ट्री के दो चैप्टर पे वीडियोस बनाए हुए हैं जिनके नाम है केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशंस और कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स। उसके साथ साथ स्टूडेंट, मैंने फिजिक्स के भी तीन चैप्टर पे वीडियोस बनाए हुए हैं, लाइट चैप्टर पे, ह्यूमन आई चैप्टर पे और इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर पे। तो जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड हो मेरे उन चैप्टर के वीडियोस देखने के लिए, तो उनके लिए मैं क्या करूँगा, इस वीडियो के आई बटन पे मैं दो केमिस्ट्री के चैप्टर का लिंक डाल दूंगा, उसकी प्लेलिस्ट का लिंक लगा दूंगा और साथ ही साथ दो फिजिक्स के चैप्टर की प्लेलिस्ट का लिंक लगा दूंगा। तो आप उस प्लेलिस्ट को प्ले करके मेरे वीडियोस देख सकते हो। और साथ ही साथ स्टूडेंट, एंड स्क्रीन पे मैं क्या करूंगा, इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर का की प्लेलिस्ट का लिंक लगा दूंगा और साथ ही साथ इस चैप्टर के प्रीवियस वीडियो का लिंक भी लगा दूंगा। तो जो भी स्टूडेंट मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं या मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। तो चलो आज का वीडियो नंबर 11 जो है वो स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट, जो हमारा आज का टॉपिक है वो Occurrence of Metals पे है कि मेटल हमें कहाँ से और कैसे मिलती हैं और किस फॉर्म में मिलती हैं। तो करते हैं शुरू topic occurrence of metals. Metals are found in the earth's crust either in the free state, native state, that is as free elements, or in the combined state, that is in the form of their compounds. Student, जो हमारे पास मेटल्स होती हैं वो अर्थ क्रस्ट से मिलती हैं, यानी कि ज़मीन के अंदर से मिलती हैं, या तो वो फ्री स्टेट में मिलती हैं जिसको हम नेटिव स्टेट भी कहते हैं, एज फ्री एलिमेंट मिलती हैं। एज अ फ्री एलिमेंट का मतलब है कि वो एलिमेंट की फॉर्म में मिलती हैं और वो इंडिपेंडेंट मिलती हैं। यानी जैसे मान लो कोई मेटल है तो वो किसी के साथ कंबाइंड फॉर्म में नहीं मिलेगी, किसी के साथ जुड़ी हुई फॉर्म में नहीं मिलेगी, वो एलिमेंट फॉर्म में ही मिलेगी। या फिर हो सकता है कि वो जो मेटल है वो कंबाइंड स्टेट में मिले, in the form of their compound, किसी भी कंपाउंड की फॉर्म में वो मिल सकती है, किसी और एलिमेंट के साथ जुड़ी हुई फॉर्म में मिल सकती है। जो लीस्ट रिएक्टिव मेटल्स हैं जैसे कि gold, silver, platinum are found only in the free state. ये सिर्फ स्टूडेंट फ्री स्टेट में ही पाई जाती हैं। गोल्ड, सिल्वर, प्लेटिनम ऐसी तीन मेटल्स हैं, ये सिर्फ फ्री स्टेट में पाई जाती हैं। But copper and mercury are found both in the free state as free element as well as combined state as their sulphides और ऑक्साइड और।
और स्टूडेंट हमारे पास दो मेटल ऐसी हैं, कॉपर और मरकरी, जो कि फ्री स्टेट में भी पाई जाती हैं और साथ ही साथ कंबाइंड स्टेट में भी पाई जाती हैं। और कंबाइंड स्टेट में भी वो या तो सल्फाइड के साथ पाई जाती हैं या फिर ऑक्सीजन ऑक्साइड और की फॉर्म में पाई जाती हैं। Highly reactive metals like potassium, sodium, calcium, magnesium and aluminium extra are never found in free state but are always found in the combined state as oxides, sulphides और कार्बोनेट्स। और स्टूडेंट जो ज़्यादा रिएक्टिव मेटल हैं जैसे कि पोटाशियम हो गया, सोडियम हो गया, कैल्शियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, ये कभी भी स्टूडेंट फ्री स्टेट में नहीं पाई जाती ये सब मेटल, ये हमेशा कंपाउंड स्टेट में ही पाई जाती हैं। और ये भी जो पाई जाती हैं या तो वो ऑक्साइड यानी कि ऑक्सीजन के साथ पाई जाती हैं, या सल्फाइड की फॉर्म में पाई जाती हैं, सल्फर के साथ पाई जाती हैं, या फिर कार्बोनेट सी ओ थ्री के साथ पाई जाती हैं। The metals in the middle of the activity series, that is zinc, iron, lead extra are also found in the combined state. और स्टूडेंट कुछ मेटल हमारे पास ऐसी हैं जो एक्टिविटी सीरीज में मिडल में पाई जाती हैं। अब जिन स्टूडेंट को एक्टिविटी सीरीज का नहीं पता उनके लिए स्टूडेंट आपको मेरा प्रीवियस वीडियो देखने पड़ेंगे जहाँ पे मैंने एक्टिविटी और रिएक्टिविटी सीरीज ऑफ मेटल्स बताई हुए हैं। कुछ मेटल हाईली रिएक्टिव होती हैं जो सीरीज में टॉप पे आती हैं जैसे पोटाशियम, सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, और कुछ मिडल में आती हैं जैसे जिंक, आयरन, लेड एक्स्ट्रा, और कुछ लीस्ट रिएक्टिव आती हैं जो बॉटम में आती है हाइड्रोजन से नीचे, जो कि होती हैं सिल्वर, गोल्ड, प्लेटिनम एक्स्ट्रा। तो ये जो हमारे पास स्टूडेंट मिडल वाली एलिमेंट्स हैं जिंक, आयरन, लेड, ये भी कंबाइंड स्टेट में ही पाई जाती हैं। Aluminium is the most abundant metal and iron is the second most abundant metal in the earth crust. Student earth crust में जो सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में जो मेटल पाई जाती है उसका नाम है एल्यूमिनियम, और दूसरे नंबर पे जो पाई जाती है उसका नाम है iron. The elements और compounds which occur naturally in the earth crust are known as minerals. Student जो भी एलिमेंट या कंपाउंड नेचुरली अर्थ की क्रस्ट में पाया जाता है उसे हम बोलते हैं minerals. Every mineral of the metal can not be used for extraction of metal. हर जो भी मिनरल होता है स्टूडेंट मेटल का, उसको उसमें से मेटल को एक्सट्रैक्ट नहीं किया जा सकता। The extraction of metal from mineral depends on the following factors. जो भी स्टूडेंट हम मेटल को उसके मिनरल से एक्सट्रैक्ट करते हैं वो नीचे कुछ फॉलोइंग फैक्टर्स पे डिपेंड करता है कि उस मिनरल में से मेटल को हम निकाल पाएंगे या नहीं निकाल पाएंगे। तो पहला आता है फैक्टर Availability of mineral. At some places minerals may not be available in plenty amount. कुछ जगह ऐसी होती हैं जहाँ पे मिनरल बहुत ज़्यादा अवेलेबल नहीं होते हैं। So the extraction of metal from mineral is done only when mineral is present in appreciable amount. तो इसलिए स्टूडेंट किसी भी मेटल को मिनरल से अगर हमने एक्सट्रैक्ट करना है वो तभी हो पाएगा अगर मिनरल जो है वो उस एरिया में काफ़ी सफिशेंट क्वांटिटी में पाया जाता है। ये हो गया पहला फैक्टर। अब बात करते हैं नेक्स्ट फैक्टर की। नेक्स्ट फैक्टर है percentage of metal. If a mineral contains a high percentage of metal then metal can be extracted easily. तो दूसरा फैक्टर आ गया स्टूडेंट परसेंटेज ऑफ मेटल, यानी कि जो भी मेटल हम मिनरल हम सिलेक्ट करते हैं जिसमें से हमने मेटल को एक्सट्रैक्ट करवाना है उसमें जो मेटल की परसेंटेज है वो काफ़ी हाई होनी चाहिए, तभी हम उस मेटल को उस मिनरल में से एक्सट्रैक्ट कर पाएंगे, अदरवाइज हम उसमें से उस मिनरल में से मेटल को एक्सट्रैक्ट नहीं कर पाएंगे। नेक्स्ट आ गया third factor, economic factor. The extraction of metal from minerals should not include complex processes and it should not be very expensive. एक तो स्टूडेंट मेटल को हम मिनरल से तभी एक्सट्रैक्ट कर पाएंगे अगर उसका प्रोसेस बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं होगा और साथ ही साथ जो सारा प्रोसेस है वो ज़्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं होना चाहिए, तभी हम मेटल को उसके मिनरल में से एक्सट्रैक्ट कर पाएंगे। Thus all the minerals can not be use to extract metal. तो इसका स्टूडेंट सीधा सीधा मतलब ये हो गया कि सभी मिनरल में से हम मेटल को एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते हैं या नहीं कर पाते हैं। Those minerals from which the metal can be extracted conveniently and profitably are called ores. और स्टूडेंट ऐसे मिनरल जिस मिनरल में से हम मेटल को काफ़ी आसानी से और किफ़ायती या प्रॉफिटेबली हम निकाल पाते हैं, एक्सट्रैक्ट कर पाते हैं, उन मिनरल्स को हम बोलते हैं ores. When an ore is mined from earth crust it is not pure. जब भी स्टूडेंट हम क्या करते हैं, ओर को अर्थ क्रस्ट से निकालते हैं तो वो प्योर नहीं होती है। It contains some impurities of sand, clay and rocky material. उसमें क्या होता है स्टूडेंट, कुछ इम्प्योरिटीज़ जो होती हैं उसके साथ एसोसिएटेड होती हैं उस मिनरल ओर के साथ, जैसे कि सैंड होगी लगी हुई, क्ले होगी, मिट्टी होगी या कोई चट्टान का पीस होगा। तो these impurities are called gangue और मैट्रिक्स। यही जो इम्प्योरिटीज़ हैं इन्हें हम गैंग या मैट्रिक्स कहते हैं। तो thank you student for watching this video. I hope कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।